नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel technicaludibaba में। दोस्तों मेरा नाम है विपेंद्र चौहान और आज की इस video में बात करने वाले हैं Bajaj Finserv customer care number के बारे में। जी हाँ दोस्तों, अगर आप भी Bajaj Finserv customer care number से बात करना चाहते हैं तो दोस्तों इस वीडियो को फुल वॉच करें। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप Bajaj Finserv customer care से बात कर सकते हैं और आपकी जो भी प्रॉब्लम होगी वो सॉल्व हो जाएगी दोस्तों। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दें। तो दोस्तों वीडियो को करते हैं स्टार्ट। तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपको Bajaj Finserv का customer care number बताने वाला हूँ। तो दोस्तों आपको अपने डायल पैड को ओपन करना होगा और यहाँ पर आपको डायल करना होगा eight six nine eight zero one zero one zero one. दोस्तों ये है number Bajaj Finserv customer care number है ये। दोस्तों जब इसको आप डायल करेंगे तो यहाँ पर आपको जो भी आपकी प्रॉब्लम होगी उस की को आपको दबाना होगा। दोस्तों अगर आपका Bajaj Finserv में कस्टमर केयर से बात करना चाहते हैं तो दोस्तों आप उस की को दबाना। अगर आपको कोई भी जो प्रॉब्लम हो दोस्तों यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेंगे, आपको उस की को दबा देना है और आपकी प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी दोस्तों। तो यहाँ पर मैं आपको डायल करके दोस्तों इस नंबर को दिखा रहा हूँ दोस्तों। तो दोस्तों अब आपको सुनना है कि कॉल में क्या बता रहा है।
Bajaj फाइनेंस लिमिटेड में आपका स्वागत है। यदि आप Bajaj फाइनेंस लिमिटेड के ग्राहक हैं, एक दबाएं। यदि आप Bajaj फाइनेंस लिमिटेड के ग्राहक नहीं हैं, दो दबाएं। अपने रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर से वैलिडेट करने के लिए एक दबाएं। अपनी कस्टमर आईडी एंटर करने के लिए दो दबाएं। अपना ईएमआई कार्ड नंबर एंटर करने के लिए तीन दबाएं। अपने हाल के फिक्स्ड डिपॉजिट एप्लीकेशन की स्थिति जानने के लिए चार दबाएं। यदि आपके पास मेन्यू विकल्प में आगे बढ़ने को वैलिडेट करने के लिए इनमें से कोई भी जानकारी नहीं है, पाँच दबाएं। अपनी पसंदीदा भाषा बदलने के लिए छह दबाएं। प्रिय ग्राहक, इस पर हमारा ध्यान दिलाने के लिए धन्यवाद। हमने आपके मोबाइल नंबर पर एक एसएमएस भेजा है जिसमें हमारे पास अनुरोध भेजने के लिए एक लिंक है। आपके अनुरोध के बाद हम 48 घंटों के भीतर समाधान के साथ आपसे संपर्क करेंगे।
तो दोस्तों इस तरीके से आप Bajaj Finserv customer care number से बात कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।